नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, सपने में पक्षी देखना, स्वप्न शास्त्र और विज्ञान के अनुसार सपने देखना महज संयोग नहीं होता, बल्कि सपने भविष्य से जुड़े अच्छे और बुरे संकेतों को दर्शाते हैं। सपन शास्त्र के अनुसार इंसान जो भी सपना देखता है, उनका संकेत आने वाले भविष्य को लेकर होता है। ऐसा ही सपना है पक्षियों को लेकर। कई बार हम सपने में अलग अलग प्रकार के पक्षी देखते हैं, जिसका हम मतलब भी जानना चाहते हैं। और कई बार हम बिना सोचे समझे इसे अशुभ भी मान लेते हैं। सपनों को कभी भी बिना सोचे समझे नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। इसलिए आज हम बात करेंगे सपने में पक्षी देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, आपको बता दें, अगर आप सपने में चिड़िया को देखते हैं तो इसका मतलब समझ लीजिए आपके घर कोई नया मेहमान आने वाला है, जिसके आने के साथ ही घर में कोई नई खुशी भी आ सकती है। इसके साथ ही इसका एक और सहयोग बनता है। यह सहयोग है कि आप कहीं यात्रा पर जा सकते हैं जो बेहद ही सुखद रहने वाली है। वहीं अगर आप चिड़ियों की चहचहाना देखते हैं तो यह अशुभ माना जाता है। इसका मतलब आपके परिवार में जल्दी किसी को स्वास्थ्य संबंधी बीमारी हो सकती है, कष्ट हो सकता है। सपने में गिद्ध देखना, अगर आप सपने में गिद्ध देखते हैं तो यह अशुभ स्वप्न है, लेकिन अगर आप गिद्ध को झपट कर कुछ ले जाते हुए देखते हैं तो यह कहीं से आकस्मिक धन आने का सूचक है। इतना ही नहीं, यह धन असीमित मात्रा में आएगा। वहीं अगर गिद्ध लाश पर बैठा हुआ देखते हैं तो यह दीर्घायु होने का भी संकेत माना जाता है। इस प्रकार का स्वप्न आपके धन और आयु में वृद्धि का सूचक होता है। सपने में कबूतर देखना, अगर आप सपने में कबूतर उड़ता हुआ देखते हैं तो यह बहुत ही ज़्यादा शुभ सपन माना जाता है। कबूतर अगर सपने में आवाज़ करते हुए दिखाई दे तो यह घर में किसी मेहमान के आने का संकेत है, जिसके आने से आपके यहाँ खुशियों का एक अलग ही माहौल बन जाएगा। वहीं कबूतर अगर मौन बैठा हुआ है तो यह किसी से लड़ाई झगड़ा होने का संकेत है। कबूतर का जोड़े में दिखाई देना दाम्पत्य सुख का प्रतीक माना जाता है। दोस्तों, अगर आप सपने में उल्लू को देखते हैं तो उल्लू को देखने से ज्योतिषियों के अलग अलग मतभेद हैं। कुछ लोग इसे धन आने का सूचक मानते हैं तो कुछ लोग इसे धन नाशक भी मानते हैं। इसलिए आप उल्लू को किस अवस्था में देखते हैं, यह आपके लिए जानना ज़रूरी है। दोस्तों, सपने में कौवा देखना, सपने में कौवा देखना या उसकी आवाज़ सुनने का मतलब एक ही है। इस सपन के अनुसार जल्द ही आपके घर में कोई मेहमान आने वाला है। लेकिन अगर सपने में आप बहुत सारे कौवे देखें तो वह सब भोजन पर टूट रहे हैं, ऐसा देखते हो तो यह सपना बेहद ही अशुभ सपन माना जाएगा। इस सपन के अनुसार जल्दी आपके घर में किसी को कोई हानि हो सकती है, इसलिए आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। दोस्तों, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए।